हेलो दियर स्टुडेंट्स अब हम मैट्स का बग स्टार्ट करें मैट्स में सेंपल टेस्ट पेपर हमारा हाफ हो गया था अब हम उसे कंप्लीट करेंगे अब है question 5 put greater less or equal symbol in the boxes आपको ये दिये हो है box और digits दिये हो है आपने देखना है greater कौन सा है lesser कौन सा है और equal कौन सा है ठीक है और next draw the beads on the abacus and add or subtract the given number ये आपको numbers दिये हो है add or subtract आपने abacus पे करना है ये last chapters जो आई थी आपने उस पे किया भी था तो आप यहाँ से complete करेंगे ठीक है next देखिए there were 12 boys playing football 12 बच्चे जो है football खेल रहे है out of those four boys got injured and left the playground और जो चार बच्चे है वो वहाँ playground में घायल हो जाते हो नहीं चोट लग जाती है तो वो छोड की चले जाते है अब आपको बताना है कि कितने बच्चे खेल रहे हैं अब 12 बच्चे थे और four चले गई तो हम subtract करेंगे न तो write करना है यहां भी write कर सकते हैं ठीक है next देखिए write the numbers for the following आपको पता 26 हम कैसे लिखते हैं ऐसे 38, 12, 19 यह आप कुछ से लिखेंगे tick the object that have an oval shape आपको oval shape करवाई है यह तो circle है यह भी नहीं है तो यह oval shape है इस पे हम tick कर देंगे अब आपको बताना है tick the objects that rolls जो objects इसमें roll करते हैं वो आपने बताना है यह आप खुद से बताएंगे जो roll करते हैं आप उन पर tick कर देंगे जो नहीं करते हैं आप उन पर cross कर दें यह आपका मैप्स का वर्क बिटा कंप्लीट हो गया है तो आप इसे कंप्लीट करेंगे ओके तैंक यू एव नाइस टे